Welcome to remedial classes. अभी हमारी क्लास चल रही है tense के बारे में और अभी हमने जो है simple present tense के बारे में कुछ ही बातें जानी हैं, सीखी हैं और थोड़ी बहुत प्रैक्टिस की थी। अब उसकी आगे हम और प्रैक्टिस कर लेते हैं जिससे कि हमने जो नियम उसके समझे हैं, तीन तीन बातें हमने जानी है उसके बारे में, तो हम उसको अच्छे से समझ लें। ठीक है, चलिए ग्रीन बोर्ड पर चलते हैं। देखिए, जैसे सेंटेंस बनाया हमने, मैं आम खरीदता हूँ। ठीक है, ये ह अक्षर आ गया, इसका मतलब ये हो गया प्रेजेंट, और ये ता हूँ, खरीदता हूँ, इसका मतलब ये हुआ कि इसको देखने पर आपको फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करना है मेन वर्ब की, और हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी इसमें डू या डज। ठीक है, तो डू बहुवचन और आई के लिए भी, यू के लिए भी आएगा, और डज जो है वो एक वचन यानी सिंगुलर जो है सब्जेक्ट के लिए आएगा। ठीक है, मैं आम खरीदता हूँ, आई खरीदना क्या होता है, buy mangoes, I buy mangoes. अब अगर इस सेंटेंस को हमको जो है नेगेटिव में बनाना है तो आपको हेल्पिंग वर्ब डू या डज का यूज़ करना पड़ेगा। ठीक है, तो आई के लिए क्या आएगा, do. I do not buy mangoes. आप इसको डोंट के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ये शॉर्ट फॉर्म हो जाएगी डोंट। अगर आपको इस सेंटेंस को, इस वाले सेंटेंस को इंट्रोगेटिव बनाना है, ठीक है, तो आपको डू को आगे लिखना होगा, do I buy, do I buy mangoes, question mark. ठीक है, आप चाहते हैं कि इस सेंटेंस को, नेगेटिव सेंटेंस को अगर आप इंट्रोगेटिव बनाएं, वो कैसे बनेगा, डू को आप आगे ले लें, डू ये आगे आ गया, बचा I not buy mangoes, I not buy mangoes, क्या मैं आम नहीं खरीदता हूँ। आप चाहें तो नॉट को इसके साथ लिख सकते हैं, तो ये इस तरह से लिखा जाएगा, डोंट आई बाय मैंगोज। ठीक है, तो ये हमारा अफर्मेटिव सेंटेंस हो गया, नेगेटिव हो गया, ये इंट्रोगेटिव और ये इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। तो आप इस तरह से इनको चेंज कर सकते हैं। इससे क्या होगा, प्रैक्टिस हमारी बन जाएगी कि किस तरीके से ये सेंटेंस बनाए जाएंगे। ठीक है, और सेंटेंस देखते हैं, जितनी हम प्रैक्टिस करते जाएंगे उतना ही हमारा उस पर जो है कमांड बढ़ जाएगा। ठीक है, और वो जो हमने जो नियम सीखे हैं वो हम यूज़ में लेना सीख जाएंगे, विदाउट प्रैक्टिस कुछ भी नहीं होने वाला है। ठीक है, जैसे मैं सेंटेंस बनाऊं, she sells apples, वह बेचती है सेब, वह सेब बेचती है, ठीक है। ये सब्जेक्ट जो है सिंगुलर है, इसलिए वर्ब में हमने एस लगाया, कहीं पर हम ई एस लगाते हैं। कहाँ लगाते हैं, कैसे लगाते हैं, वो अब मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। इसको आप चाहते हैं नेगेटिव बनाना तो शी के साथ में क्या आएगा, डज, फिर आप लगा देंगे नॉट। अब सेल, अब यहाँ से जो ये एस या ई एस होगा वो यहाँ हट जाएगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर डज आ चुका है। She does not sell apples, ठीक है। इसको आप किस फॉर्म में लिख सकते हैं, इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं, doesn't, she doesn't sell apples, ठीक है। बोथ सेंटेंसेस आर करेक्ट, ठीक है। अब जो ये ऊपर जो सेंटेंस लिखा है हमने एफर्मेटिव, इसको हम अगर नेगेटिव फॉर्म में लिखें तो डज जो है वो आपको सब, सॉरी इंट्रोगेटिव में डज जो है वो सबसे पहले आ जाएगा, ठीक है। डज शी सेल एप्पल्स, ठीक है। क्वेश्चन मार्क पीछे आ गए यहाँ पे, डज आपने यहाँ लिख दिया आगे, ठीक है। ये जो नेगेटिव सेंटेंस है इसको भी आप इंटरोगेटिव में कर सकते हैं, तो डज को आप आगे ले लीजिए, डज she not को वहीं रहने दिया, सेल एप्पल्स, ठीक है। नॉट को अगर आप इसके साथ लिखना चाहते हैं इस सेंटेंस को, तो ये ऐसे हो जाएगा, डजंट शी सेल एप्पल्स, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या है अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और या फिर जो है इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस का फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है। छोटी छोटी बातें ध्यान रखनी है कि जब आप डज का यूज़ करें तो वर्ब में एस या ई एस नहीं लगाना है, और जब डज का यूज़ नहीं होगा तो यहाँ वर्ब में एस या ई एस आएगा। कब? जब हमारा ये सब्जेक्ट जो करता है वो एक वचन यानी सिंगुलर होगा तब, ठीक है। अब देखिए, अगर मैं सेंटेंस बनाता हूँ they swim in the river, ठीक है, वे तैरते हैं नदी में, वे नदी में तैरते हैं, ठीक है। अब आप इस सब्जेक्ट को अगर सिंगुलर के फॉर्म में लिखें, ठीक है, सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर हो गया, कोई भी है, तो क्या चेंज करना पड़ेगा आपको, ये जो वर्ब है यहाँ पे उसको आप लिखेंगे स्विम्स, उसमें एस या ई एस लगा देंगे और बाकी सेंटेंस जो रहेगा, ठीक है, वो एज इट इज रह गया। तो चेंज कहाँ हुआ? चेंज होता है ये वर्ब में, ठीक है, सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको वर्ब लिखनी है। ठीक है, इस बात का हमें ध्यान रखना है इस tense के अंदर। ठीक है, जो सब्जेक्ट सिंगुलर है तो कैसी वर्ब आएगी, कौन सी हेल्पिंग वर्ब का यूज़ होगा, और सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो कौन सी हेल्पिंग वर्ब आएगी और मेन वर्ब किस तरह से लिखी जाएगी। ठीक है ना, तो इस तरीके से आप ये बना सकते हैं। ठीक है, जैसे तुम झूठ बोलते हो, you lie. ठीक है, लाई अपने आप में ही क्या है, एक वर्ब है, लाई, झूठ बोलना। ठीक है, तो अब अगर मान लीजिए सब्जेक्ट हमारा क्या होता, मोहन होता, ठीक है, तो आप क्या करते, एस लगा देते इस वर्ब के अंदर, इसको लाइज कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से सब्जेक्ट के हिसाब से इस tense के अंदर वर्ब बदल जाएगी, वो आपको ध्यान रखना है, कहाँ एस लगाना है, कहाँ ई एस लगाना है। अब आपको मैं बता दूं कि कौन सी वर्ब में आप एस लगाएंगे और कौन सी वर्ब में आप ई एस लगाएंगे। ठीक है, इस बात को हम जान लेते हैं। मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस या ई एस लगाना। ठीक है, देखिए एक बात है कि <clears throat> जिन वर्ब का अंतिम अक्षर या तो ओ है, ठीक है, एस है, एस एच है, एक्स है, सी एच है, ठीक है ना, तो ई एस उसमें लगेगा। जैसे ये गो है, लास्ट में ओ आ गया, तो आप क्या करेंगे, इसमें इसको गोज कर देंगे। ठीक है, अगर मान लीजिए उसकी, अ, किसी में अगर मान लीजिए ये पुश एस एच आ गया, तो आप क्या करेंगे, इसको एस एच है ई एस लगा देंगे, पुशेस कर देंगे। ठीक है, कैच सी एच है, यहाँ तक लिखा, ई एस लगा देंगे। ठीक है, तो इस तरह से हमको ये ध्यान रखना है कि अगर किसी वर्ब का लास्ट एक या दूसरे जो दो अक्षर हैं, अल्फ़ाबेट्स हैं, वो अगर ओ से एंड हो रहा है, एस से एंड हो रहा है, एस एच से हो रहा है या एक्स से हो रहा है या सी एच से हो रहा है, तो आपको उसमें ई एस लगाना है। ठीक है, अदरवाइज आप क्या करेंगे, एस लगाएंगे उसमें। ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। अब देखो, इसके अलावा कुछ वर्ब होती हैं, मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ कि वर्ब का अंतिम जो अक्षर है यानी अल्फ़ाबेट है, अक्षर वाई हो तो, ठीक है, यानी कोई ऐसी एक वर्ब है जो जिसका लास्ट का जो अल्फ़ाबेट है, अक्षर है, वो वाई आ रहा है, तो अब अपन एस लगाएं या ई एस लगाएं, किस तरह से करें, ठीक है, उसके बारे में आपको मैं बता दूं। देखिए एग्जाम्पल पहले हम ले लेते हैं यहाँ पर। जैसे मान लीजिए ये फ्लाई है, ठीक है, ट्राई, फ्लाई, ट्राई, ये अंतिम अक्षर क्या है इसका, वाई, ठीक है। अब आप क्या करें कि आप ये देख लें कि वाई के पहले वाला जो ये अक्षर है, जैसे यहाँ पे एल है, यहाँ पे देखते हैं तो ये आर है, ठीक है, ये सब क्या है, कॉन्सोनेंट्स हैं, ठीक है। अल्फ़ाबेट में कॉन्सोनेंट होंगे यानी व्यंजन होंगे और वॉवल्स यानी स्वर होंगे, तो ये वॉवल्स नहीं है, कॉन्सोनेंट है, ठीक है, बात को समझना। वाई अंतिम अक्षर है, ठीक है, वाई के पहले कॉन्सोनेंट है यानी व्यंजन है, वॉवल नहीं है। तो अब आप क्या करें, हम क्या करेंगे कि हमने लिखा, तो अब आप इस वाई को तो कर दोगे आई, ठीक है, अब आप इसमें आप ई एस जोड़ दोगे, ठीक है। इसी तरह से आप लिखोगे ट्राई, वाई को हटाओगे, आई लिख दोगे और ई एस लिख दोगे, ठीक है ना। तो फ्लाइज, ट्राइज, इस तरह से ये आपकी वर्ब का जो है चेंज हो जाएगी इसमें, ठीक है ना, क्योंकि हमको एस या एस लगाना होगा। तो एक तो हमने ये देख लिया कि भाई ओ आ रहा है, एस आ रहा है, एस एच एक्स या सी एच, ये अगर मान लीजिए कोई लास्ट में अगर एक दो अक्षर आ रहे हैं तो हमको ई एस लगाना ही लगाना है, ठीक है। लेकिन अगर वाई आ जाता है तो हम क्या करें, उसमें हमको ये ध्यान रखना है कि वाई के पहले अगर कॉन्सोनेंट है, वोवल नहीं है, तो आप वाई को हटाओगे, आई लिखोगे, फिर ई एस लिखोगे, ठीक है। अब कुछ वर्ब में क्या होता है, जैसे मान लीजिए हमने देखा ये प्ले, लास्ट है वाई, इसके पहले ये ए आ गया, तो ए क्या है, वॉवल है। अब यहाँ पर ये ऊपर वाला ये जो ये रूल है ये काम नहीं करेगा, आपको इसमें कुछ नहीं करना, आपको इसमें केवल यहाँ तक लिखा और एस लगा दिया, सिंपली, ठीक है। तो ये दो तीन बातें आपको ध्यान रखनी है कि कौन सी वर्ब में एस लगाना है और कौन सी वर्ब में ई एस लगाना है, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा जो है एस और ई एस की बात भी हो गई यहाँ पर, ठीक है, और इसकी हम प्रैक्टिस करते जाएंगे। अब देखिए आपको मैं बता दूं कि हमने ये कहा था कि भाई do does का यूज़ जो है वो हम निगेटिव या इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में ही करेंगे, लेकिन हम उनका यूज़ एफर्मेटिव सेंटेंस में भी कर सकते हैं। कैसे होगा, देखिए ये यहाँ पर एक बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है ना, जानना ज़रूरी है हमारे लिए। देखिए सकारात्मक या अफर्मेटिव सेंटेंसेस में do does का यूज़ करना। क्या हम कर सकते हैं इसका यूज़? नेगेटिव में तो करते ही हैं, इंट्रोगेटिव में भी हम लोग कर देते हैं, लेकिन अगर सेंटेंस अफर्मेटिव है जिसमें हम do does का यूज़ जनरली नहीं करते हैं। कैसे देखिए, अगर मान लीजिए मैं ऐसे लिखूं कि मैं जाता हूँ, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, इसको हम लिख देंगे आई गो, दैट्स ऑल। मैं जाता हूँ, आई गो, मैं स्कूल जाता हूँ, I go to school, I go to market, जो भी है वो इसके बाद में लिख देंगे। तो इसमें कहीं भी डू नहीं आया, ठीक है। लेकिन अगर आप इसको ऐसे लिखें आई डू गो, तो हम लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या हो गया, जो ये हमने डू का यूज़ किया है वो इस वर्ब के ऊपर जोर दे रहा है, यानी कि मैं जाता हूँ, अवश्य जाता हूँ, जरूर जरूर जाता हूँ। तो जो भी हम काम करते हैं वो हम जरूर करते हैं, अवश्य करते हैं। उस काम पर, उस क्रिया पर जब जोर देना है, प्रेशर देना है, ठीक है ना, तो आपको डू या डज का यूज़ करना है। जैसे वह खेलता है, ठीक है, वह खेलता है, तो आपने क्या लिखा, ही प्लेज। तो ये तो एक सिंपल बात हो गई, वो खेलता है, ठीक है ना, उसकी हैबिट है, जो भी है, ही प्लेज। लेकिन आपने अगर ऐसे लिखा ही डज प्ले, इसका मतलब वह खेलता तो है, लेकिन ये जो डज का यूज़ किया है वो इस खेलने वाली जो ये क्रिया है, ये जो काम है, उस पर क्या दे रहा है, जोर दे रहा है, प्रेशर दे रहा है, यानी वो अवश्य खेलता है, ठीक है। यानी इसका अगर अर्थ निकालें तो अवश्य या ज़रूर, ठीक है, खेलता है, मैं अवश्य जाता हूँ, यानी ज़रूर ज़रूर, यानी हम वो काम को करते ही करते हैं, ठीक है। तो आप जो है do does का यूज़ इसमें अफर्मेटिव सेंटेंस यानी कि सकारात्मक वाक्यों में भी कर सकते हैं। और अगर आप बात को सिंपल तरीके से ये कहना चाहते हैं कि भाई मैं जाता हूँ, मैं मंदिर जाता हूँ, I go to temple, I go to market, I go to school, तो ठीक है, लेकिन अगर आप उस पर जोड़ दें I do go to market, I do go to school, I do go to temple, वहाँ पर क्या हो गया, वहाँ पर आपने क्या किया, उस पर प्रेशर दिया है, जोर दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये चीज़ भी कर सकते हैं। तो ये एक हमारे लिए एक एक्स्ट्रा जानकारी हो गई, ठीक है ना। छोटी सी बात है लेकिन बहुत ही काम की है, ठीक है। अब इस tense का यूज़ हम कहाँ कहाँ करेंगे वो हम अगली क्लास में करेंगे। Thank you very much.